मोदी सरकार के कैबिनेट विस्तार में बिहार के लिए क्या है? इस विस्तार में बिहार से दो सांसदों को शामिल किया गया है। एक नाम चौंकाने वाले हैं, दूसरा नाम ऐसा है जैसे ये नहीं होते तो और कौन होता। ये विस्तार किसी के सिकुड़ने की आहट है तो किसी की ताकत की झलक, तो किसी के लिए न खुदा ही मिला न विसाल-ए-सनम, न इधर के हुए न उधर के हुए। इस शेर का मतलब समझने के लिए आपको ये पूरा वीडियो देखना होगा। पहली बार नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड भी मोदी मंत्रिमंडल में शामिल हुई है। जेडीयू से सांसद RCP Singh को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। इसके अलावा एलजेपी के बागी सांसद और चिराग पासवान के चाचा pashupati kumar paras भी कैबिनेट मंत्री बने हैं। चलिए पहले बीजेपी के गठबंधन धर्म की चर्चा कर लेते हैं। नीतीश कुमार के करीबी जेडीयू के मुख्य रणनीतिकार और अध्यक्ष जेडीयू के राज्यसभा सांसद 1984 बैच के आईएएस रामचंद्र प्रसाद सिंह यानी RCP Singh को मोदी सरकार की कैबिनेट में जगह मिली है। कहा जाए तो ये दोनों गठबंधन धर्म की औपचारिकताएं निभा रहे हैं। पिछली बार 2019 लोकसभा चुनाव के बाद मंत्रिमंडल में जेडीयू के कोटे से एक भी मंत्री नहीं बने थे, लेकिन इस बार जेडीयू के हिस्से में केंद्रीय मंत्रालय हाथ लग गया है। हालांकि विस्तार से पहले खबर आई थी कि जेडीयू की तरफ से मांग हुई है कि सांसदों की संख्या के हिसाब से मंत्री बनने चाहिए। मतलब बिहार में उसके 16 सांसद हैं, इस हिसाब से उसके 4 मंत्री बनने चाहिए। तो सवाल है कि कौन कॉम्प्रोमाइज्ड मोड में है। अगर यह मंत्रिमंडल बंटवारा कॉम्प्रोमाइज्ड है तो आगे चलकर खटपट बढ़ सकती है, फिर दोस्ती बनी रहे ये कहना मुश्किल होगा, क्योंकि बिहार एनडीए में खटपट की खबरें लगातार आती रही हैं। चाहे बिहार में कैबिनेट विस्तार में देरी का मामला हो या सत्ता में बैठी पार्टी के विधायकों की अफसर का ना सुनने की शिकायत करना हो। चलिए अब आपको ना खुदा ही मिला ना विसाल-ए-सनम, ना इधर के हुए ना उधर के हुए शेर का मतलब समझाते हैं। लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष चिराग पासवान के साथ खेला हो गया है। पार्टी और परिवार में फूट के बाद अब मोदी सरकार ने एक और झटका दिया है। चिराग के खिलाफ जाने वाले उनके चाचा पशुपति पारस को मोदी सरकार के मंत्रिमंडल में जगह दी गई है। मतलब जो चिराग बीजेपी के साथ का दम भरते थे उन्हें बीजेपी ने बीच मझधार में छोड़ दिया है। जो चिराग हनुमान बन राम राम जप रहे थे उन्हें राम ने टाटा बाय बाय कह दिया है। चिराग लगातार ये बता रहे हैं कि पार्टी उनकी है और पशुपति पारस को पार्टी के खिलाफ काम करने की वजह से पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। वहीं पशुपति पारस 5 सांसदों के साथ अलग हो चुके हैं और खुद को संसदीय दल का नेता बता रहे हैं। चिराग पासवान ने कहा है कि प्रधानमंत्री के इस अधिकार का पूर्ण सम्मान है कि वे अपनी टीम में किसे शामिल करते हैं और किसे नहीं, लेकिन जहां तक एलजेपी का सवाल है, पारस जी हमारे दल के सदस्य नहीं हैं। पार्टी को तोड़ने जैसे कारणों को देखते हुए उन्हें मंत्री उनके गुट से बनाया जाए तो एलजेपी का कोई लेना देना नहीं है।
अब सवाल यह है कि इस कैबिनेट विस्तार से किसके राजनीतिक जीवन का विस्तार हो सकता है? तो नाम है चिराग पासवान और तेजस्वी यादव। दरअसल चिराग पासवान को जिस तरह से बीजेपी ने कैबिनेट विस्तार में झटका दिया, उससे चिराग और तेजस्वी यादव के साथ आने की उम्मीद बढ़ गई है। चिराग 2020 का चुनाव भले ही हार गए हों, लेकिन करीब 30 सीटों पर जेडीयू को हराने में उनकी पार्टी एलजेपी का अहम रोल रहा है। उनका वोट प्रतिशत भी पहले से बढ़कर करीब 5.5% हो गया। वहीं तेजस्वी ने भी अपने दम पर 2020 बिहार विधानसभा चुनाव में 75 सीटों पर जीत हासिल की। साथ ही सबसे ज्यादा 23% वोट मिले थे। मतलब दोनों के साथ आने से युवा और जाति कॉम्बिनेशन बन सकता है। तो यह कहना गलत नहीं है कि दिल्ली का यह कैबिनेट विस्तार पटना की सियासत बदलने की ताकत रखता है।